हाई फ्रेंड्स विल्कम तो मैं इस वीडियो का एजेंडा है कि हम कैसे डिनेट रूल क्रियेट करते हैं मैं वर्जिन 18 में आईजिए वीडियो लेके आया हूं आप यहां पे देख सकते हैं है इस वर्जिन 18-0.5-MR-5 तो इसमें मैं आपको यह बतने माला हूं कि कैसे हम डिनेट रूल करते कस्टम पोर्ट्फॉर्डिंग करते हैं रिमोट डेश्टॉप पोर्फॉर्डिंग करते हैं उसको कैसे करते हैं मैं प्रॉपर बतने माला क्योंकि बहुत सारे यूट्वर बह आदू कि यह हमारा वैन है इंटरनेट है इस इंटरनेट से यहां पर फायरवल कनेक्टेड है फायरवल से यहां पर एक स्वीच कनेक्टेड है स्वीच से हमारा एक डेटावेस सर्वर कनेक्टेड है और इस नेटवर्क में लाइन कनेक्ट है तो जो हमारा लाइन है यह हमारे लोकल यूजर्स हैं और यह हमारे डेटाबेस सर्वर जो DMZ पर है और यह हमारा firewall जो है यहां internet से connected है और एक बाहर remote side में कोई Dubai या कोई अलग country में user है जिसको यह server database server access करना है बिना local network में तो इसको कैसे करेंगे यह मैं मैं आपको इस बार बताने वाला हूं तो यहां पर जो हम configuration करेंगे यह साथ जो laptop यूजर्स यह डारेटली डेटाबेस सरो के एक्सेस करेंगा पॉर्ट फॉर्डिंग तुरू पॉर्ट फॉर्डिंग हम कैसे करेंगे हम इस firewall में पॉर्ट फॉर्डिंग करेंगे इसी firewall जैसे पॉर्ट फॉर्डिंग इनेबल करेंगे जो configuration हम करेंगे वो configuration के तुरू आटोमेटिक लिए यहां पर यह डेटाबेस पे रीच होगा तो चलिए सुरू करते इस इस चैनल वीडियो को तो गाइज इससे पहले मैं ब फेसरेक्टिव की बहुत सारे लोगों को बहुत confusion होती है अब यहां पर दिखेंगे जो मेरे पोर्ट ए मेरे पास LAN है और पोर्ट भी मेरा वैन है तो मैं पोर्ट भी वैन है मेरा public IP address है इसी पर मैं पॉर्ट फॉर्डिंग करूंगा तो अभी हम क्या करेंगे हम पूर रूल सकते अरति फिर्ण भी न데 रूल में आपको दिखाना चाहूंगा कि मेरे पास तीनी ने टूले एक क्रेक्ष नत है और टेस्ट यह चाहरा है तो अब हम यहां पर फॉर्ड व करना है अ आप जिस सर्वर को पोर्ट होडिंग करना चाहिए उस सर्वर का आई पेड क्या है तो हमारा जो सर्वर है competing 3292 1 68 1 1 2.129 यह हमारा सरवर हम प्». करते हैं तो यहां पर, यहां पे SERVर का नाम आगा, हम नाम मिढ़ servers है हमारा domain server है जिसको हम प्! यहां पने server हमने नाम दे दिया यहां पर server کو local IP server का नाम यहां पर हमने identically the दिया और इसको करते हमको next next करने बाद गाए जब यहां से पूछ रहे हैं कि public IP address तो select public IP address और WAN interface तो यहां पर जाएंगे तो हमारे पास जो WAN interface है यहां पर हमारा port B है जो मैंने आपको लाश्ट वीडियो में भी इसी वीडियो में बता है तो port B पर हमने तीन IP address अलाइस की हुए तो हमने port B को select कर लिया port B select करने बाद हमको बढ़ जाना है next next करना है अब यहां से पूछ रहे हैं कि services आप इस server पर कौन सी service इनेबल करना जाते हैं तो हम यहां पर RDP इनेबल करना चाहते हैं तो आप यहां पर आप यहां पर अलग से create भी कर सकते कि अभी यहां पर guys RDP का option नहीं दे रहा है तो हम यहां पर custom अभी यहां पर create नहीं कर होता तो तूं उसके लिए सब्सक्राइब आपको इसम smile कर करूँ करूंगा उसके पहले सब्सक्राइब हम को जाना पड़ता है होates में हम भी हम सर्विस करेंगे तो तो होस्ट में जाने कि आपको यहाँ और सर्विस का नाम 3389 यह हमारा आड़ीपी का पोर्ट होता है इसको हमने इनिवक क्रियेट कर दिया आड़ीपी नाम से अब वह आपीस हम चल जाते हैं फायरवर रूल में पायर रूल में हम ऑफिस आ जाएंगे अब यहां से हम एड़ फार रूल पर क्लिक करेंगे अब यहां पर हमको सर्वर का इंटरौनल सर्वर का आइपakter दिल और तो मेरा सर्वर जो 192.168.112.130 यहं पर का इंटरौन्यद priests et हम बहुत यहां पर देंगे domain domain server आपको यहाँ पर domain server देना है और next कर देना है अब यहाँ से आपको interface select करना है कौन सी interface से आप port forwarding कर जोते हैं यहाँ पर guys आपको one interface select करना है जो आपका internet जो ISP न आपको provide किया है तो मुझे ISP न port भी provide किया है मतब यह public IP provide किया है इसी public IP कितुरू हम remote desktop या IDP लेंगे तो यहाँ पर आपने यहाँ पर port select कर लिया अब इसको हम कर देंगे next next करने के बाद अब यहाँ पर हमने अभी जो service क्लिक किया था यहाँ पर आड़ जाएगा यहाँ हम IDP select करेंगे टाइप करेंगे तो देखे हमने अब यहाँ पर service create किया था 3389 वह आ गया है तो इसको यहाँ पर select करना है apply कर देना और आपको next कर देना है next करेंगे अब यह external source network पूछ रहा है devices तो यहाँ पर हमको any ही रखना पड़ता है यहाँ आपको कोई changes नहीं करना है और वापिस आपको next कर देना है next करने को बद गाईज आपके सामने यह एक type हो जाएगा जो जो आपने configuration किया हुआ यह सारे चीज़े यहाँ पर so हो रहा है तो यह सारे configuration ओके हमको यहाँ पर कहीं कुछ निकरना है just हमको कर देना finish finish पर करेंगे तो यह कुछ seconds का process होता है जिसमें हमारा file जिसमें net rule, firewall rule सारा create होता है यह एक method है जिसके through हम करते हैं तो I think so यह अभी create हो जाएगा guys आप देख सकते हैं कि मैं यह light बता रहा हूँ यह मेरा server है जिस server को मैं portfolio कर रहा हूँ यह मेरा video number one है RDP इससे पहली भी मैंने बता चुका था बना चुका हूँ इस topic भी video बट मैंने सोचा थोड़ा से deep knowledge में बता हूँ क्योंकि आप लोग को कहीं कुछ problem ना हो कि आप proper तरीके से मेरे video को देखके आप proper तरीके से configuration कर पाएं तो hope guys मैं जो details share कर रहा हूँ इससे आप लोग configuration प्रॉपर तरीके से कर पाएंगे और आपको सकरतों की कहीं भी problem नहीं आएगी तो guys आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा DNA tool successfully create हो चुका है अब यहाँ पर आप देखे DNA tool यह create हो चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं और हम यहाँ पर आपको net tool में चले जाएं तो आपको दिखा दू कि automatically एक rule यहाँ पर भी create होगा आप यहाँ पर देखे DNA tool इस server के नाम से और एक loopback net rule create होगा तो यह दो rule net rule automatically create होगे हैं और यहाँ पर जो है और firewall rule create होगा अब आपको कुछ नहीं करना है आपको अपने server का remote desktop enable करना है remote desktop enable करने बाद बाहर से आप internet connect करके इस public IP के थूँ यह जो public IP हमने बता है यहाँ पे दिया हुआ है यह port भी जो हमारे public IP address है इसके थूँ आपको यहाँ पे reach कर सकते हैं और proper तरीके से आपका connect होगा अगर मैं आपको कहीं भी problem आती है कहीं भी problem आती है आप मुझे comment करिए message करिए मैं आपके comment और reply का message जरूर करूँ गाई तो guys इस वीडियो में इतना ही चलिए चलते next वीडियो में बिलते हैं तब तक लिए जाहिन जावारत